हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो सब लोग? I hope सब लोग अच्छे होंगे, बेहतर होंगे और स्वस्थ होंगे। Welcome to AffairsCloud learn to lead. तो आज की वीडियो में हम देख सकते हैं थर्टींथ ऑफ जैन 2021 के Current Affairs को डिस्कस करेंगे, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट Current Affairs हैं। ऑलमोस्ट हम 15 Current Affairs को डिस्कस करेंगे जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही बेहतर होंगे। और गाइस, ये वीडियो हिंदी में रहेगा, लेकिन आगे बढ़ने से पहले यार वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो आप यहां पे देख सकते हैं कि आप हमारी अफेयर्स क्लाउड की सब्सक्रिप्शन किस तरह से बाय कर सकते हैं, और मैं आपको कल भी बता चुका हूं और आगे भी बताता रहूंगा कि आपको 2021 की जो सब्सक्रिप्शन है वो आपको वेबसाइट पे नहीं मिल रही है। तो इसका मतलब आप उसको कहां से असेस कर सकते हो, आप ऐप को डाउनलोड करेंगे। ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, तो ऐप को डाउनलोड कर लें। तो सारी चीजें, क्विज हो गया, इवन जो बच्चे कह रहे हैं कि सर 10 क्वेश्चंस हैं क्विज के या आ, कम क्वेश्चंस हैं क्विज के, पहले ज्यादा होते थे, तो आप क्या करें, ऐप को डाउनलोड कर लें। ऐप में जो है वो सारे क्वेश्चंस आपको जो है क्विज के मिल जाएंगे। तो ये आपके लिए बहुत ही फायदेमंद रहेगा। तो ऐप को डाउनलोड कर लें, सारी चीजें आपको वहीं पर मिलेंगी। और आपको सब्सक्रिप्शन के अंदर हम क्या प्रोवाइड कर रहे हैं, आपको डेली वाइज पीडीएफ मिला करेगी। डेली वाइज पीडीएफ में हम आपको दो तरह की पीडीएफ प्रोवाइड करेंगे। एक पीडीएफ में थ्योरेटिकल Current Affairs होंगे उसी दिन के, दूसरी पीडीएफ में क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में Current Affairs होंगे उसी दिन के। नेक्स्ट होगा वीकली पीडीएफ, जिसमें वीक वाइज Current Affairs को अरेंज किया गया ताकि आप उसको आराम से रिवाइज कर सको। वीकली टेस्ट होगा अपने आप को इवेल्युएट करने के लिए कि आपको कितने Current Affairs याद रहते हैं। नेक्स्ट होगा मंथली पीडीएफ सेक्शन, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन है क्योंकि इसमें हम आपको अलग अलग तरह की पीडीएफ्स प्रोवाइड करते हैं। जैसे कि एक पीडीएफ होगी स्टडी पीडीएफ, जिसमें हम आपको पूरे महीने के थ्योरेटिकल Current Affairs प्रोवाइड करते हैं। Next question and answer PDF, मतलब थ्योरेटिकल Current Affairs को क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में दिया जाएगा ताकि आप आराम से उसको रिवाइज भी कर सको और बहुत लंबे समय तक याद भी रख सको। नेक्स्ट होगा पॉकेट पीडीएफ, जिसमें आप Current Affairs को जल्दी जल्दी रिवाइज करना चाहते हैं एग्जाम से पहले, तो ये पीडीएफ आपके लिए सहायक होगी। नेक्स्ट बैंकिंग फाइनेंस और इकोनॉमी पीडीएफ, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, खास करके उन बच्चों के लिए तैयार की जाती है जो बैंकिंग एग्जाम, इंश्योरेंस एग्जाम या आरबीआई के किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। नेक्स्ट होगा टॉप 100 Current Affairs. ये पीडीएफ आपको पूरे महीने के टॉप 100 Current Affairs का एक पीडीएफ फॉर्मेट मिलेगा, वो भी क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में। तो ये सारी चीजें आपको हर महीने मिला करेंगी और ये प्लान जो है वो 2 साल, 1 साल, 6 महीने की वैलिडिटी के साथ उपलब्ध है। कृपया ऐप को डाउनलोड करें और उसी के थ्रू आप इसको असेस कर सकते हो। और गाइस, ये बहुत ही कम दाम पे हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं और उस कम दाम के ऊपर हम आपको 10% एक्स्ट्रा डिस्काउंट दे रहे हैं। किस तरह से मिलेगा, तो आप इस कोड को यूज करें ASH10, तो ash10 कोड को यूज करने से आपको 10% एक्स्ट्रा डिस्काउंट जो है वो जरूर मिलेगा। तो हम स्टार्ट करते हैं थर्टींथ ऑफ जैन 2021 का Current Affairs. लेकिन उससे पहले यार वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। टारगेट है हमारा 700 प्लस लाइक्स का, जो कि आप हमें देंगे ताकि हमें मोटिवेशन मिले और हम और तरह के Current Affairs आपके सामने लेके आ सकें। तो पहला क्वेश्चन और पहले सेक्शन के अंदर जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेक्शन है, इसमें हम 4 से 5 क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। और पहला क्वेश्चन है हमारे पास, which country hosted one planet summit 2021? सब बच्चे आंसर को सोच लें और फटाफट आंसर को बताएंगे। वन प्लैनेट समिट 2021 जो है वो किस कंट्री ने होस्ट की है? इसको United Nation, वर्ल्ड बैंक और उस कंट्री ने मिलके जो है वो क्या किया है, ऑर्गेनाइज किया है। लेकिन इसका ये सेशन 2021 का कहां पे हुआ है ये आपने मुझे बताना है। मेरे ख्याल से सब बच्चों ने आंसर सोच लिया होगा। आंसर क्या है इसका? फ्रांस है दोस्तों। आंसर क्या होगा? फ्रांस, वन प्लैनेट समिट 2021। तो आप यहां पे देख सकते हो world leader at France summit, also known as the France summit, focus on better protecting biodiversity. तो किस तरह से बायोडाइवर्सिटी को फोकस करके रख सकते हैं, मतलब किस तरह से उसको बचा के रख सकते हैं, कंजर्व कर सकते हैं, तो उसके ऊपर ये मीटिंग जो है वो की गई है। लेकिन इंडिया, ब्राजील, रशिया और यूनाइटेड स्टेट्स, इन्होंने इस मीटिंग को अटेंड नहीं किया। लेकिन आपने याद रखना है कि ये मीटिंग जो है वो आपके लिए क्वेश्चन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आप यहां पे देख सकते हो ये फोर्थ एडिशन है वन प्लैनेट समिट का, और हमने एज ए प्लैनेट जो है वो पूरी बायोडाइवर्सिटी को कंजर्व करके रखना है, यही इसके अंदर मोटिव जो है वो रखा गया है। और इसको मैं पहले बता चुका हूं, यूनाइटेड नेशन और वर्ल्ड बैंक और फ्रांस की गवर्नमेंट ने मिलकर जो है वो क्या किया है, इसको ऑर्गेनाइज किया है। तो याद रखना है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसमें negotiations for setting global biodiversity targets in order to protect nature in the next decade, अगले 10 साल के अंदर हमने किस तरह से बायोडाइवर्सिटी को प्रिजर्व करके रखना है उसके बारे में चर्चा हुई। और इसका थीम क्या था, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको एग्जामिनर पूछ सकता है। Let's act together for nature, मतलब पूरे प्लेनेट को एक साथ मिलकर नेचर की सेवा जो है वो करनी होगी, उसको बचाना होगा। तो यही है, क्योंकि आप कोविड नाइनटीन के दौरान देख चुके हो और वैसे भी आप देख रहे हो कि जो अर्थक्वेक्स बढ़ रहे हैं, फ्लड्स आ रहे हैं, तो ये किसी ना किसी तरह से नेचर को हम बीच में डिस्टर्ब कर रहे हैं, उसी के कारण ये सारी चीजें आपके साथ हो रही हैं। तो इसीलिए नेचर को बचाना जो है वो बहुत जरूरी है। These negotiations will be utilized at an United Nation Conference on Biodiversity 2021. तो जो यूनाइटेड नेशन की कॉन्फ्रेंस होगी बायोडाइवर्सिटी की 2021 में, उसके अंदर इसके बारे में जो है वो आगे चर्चा की जाएगी। तो आपने मुझे बताना है, अभी हम इसका क्वेश्चन कर रहे हैं क्योंकि ये क्वेश्चन फॉर्मेट में मैंने कवर किया है, तो आपने इतने में सोच लिया आंसर क्या होगा, United Nation Conference on Biodiversity 2021 कहां पे होनी है। तो वर्ल्ड बैंक के बारे में जान ले, वॉशिंगटन डीसी हेडक्वार्टर है और प्रेसिडेंट कौन है, डेविड मालपास। और फ्रांस की कैपिटल आपको पता है पेरिस है, करेंसी कौन सी है, यूरो है। तो हम अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन हमारे पास क्या है, वही जो मैं आपसे पूछ रहा था, which country will host United Nation Conference on Biodiversity 2021। कौन सी कंट्री होस्ट करेगी 2021 की इस मीटिंग को, जिसके अंदर बायोडाइवर्सिटी के बारे में चर्चा की जाएगी, किस तरह से कंजर्व करना है और किस तरह से मिलकर हम नेचर को बचा सकते हैं। और ये कौन सी कंट्री होस्ट करेगी, चाइना। तो याद रखना अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि United Nation Framework on Climate Change, ये जो COP 26 होने वाली है क्लाइमेट चेंज के ऊपर, ये कौन सी कंट्री होस्ट करेगी, ये करेगी स्कॉटलैंड। मतलब ये मीटिंग कहां पे होगी, ग्लासगो में होगी। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की 2021 की मीटिंग सिंगापुर में होने वाली है, वो दावोस से शिफ्ट होके होगी है। लेकिन अब आपने याद रखना है कि United Nation Conference on Biodiversity ये चाइना में होगी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं फटाफट। Which national park scored high and topped according to Management Effectiveness Evaluation 2018-19 report? कौन से नेशनल पार्क को फर्स्ट नंबर जो है वो आंका गया है किसकी तरफ से और वो कौन सी रिपोर्ट के अंदर आंका गया है? रिपोर्ट का नाम है मैनेजमेंट इफेक्टिवनेस एवोल्यूशन। लेकिन और ये कौन सी मिनिस्ट्री की तरफ से? Union ministry of environment forest and climate change की तरफ से ये रैंक तैयार किया गया। रिपोर्ट जो है वो 2018-19 का डाटा जो है वो लिया गया है। तो फटाफट बताएंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि सबसे अच्छा नेशनल पार्क मतलब सबसे ज्यादा स्कोर और पूरी लिस्ट में सबसे ज्यादा टॉप जो है वो कौन से नेशनल पार्क ने किया है। फिर मैं आपको वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में बताऊंगा। आंसर क्या होगा इसका? ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क, जो कि कौन सी स्टेट में आपको मिल जाएगा? ये आपको मिलेगा हिमाचल प्रदेश में। तो याद रख लेना है great Himalayan national park Himachal Pradesh में। अगर आप यहाँ पे जल्दापाड़ा नेशनल पार्क देख रहे हो, ये आपको वेस्ट बंगाल में मिलता है। रायमोना नेशनल पार्क जो नया नेशनल पार्क ऐड किया गया असम के अंदर, six national park. Kaziranga national park भी आपको कहां पे मिलेगा? असम में। लेकिन टॉप पूछा गया है तो वो कौन सा होगा? Great Himalayan national park Himachal Pradesh. और अगर आपको वाइल्ड लाइफ सेंचुरी पूछे, वो भी हिमाचल प्रदेश की टॉप है, तीर्थन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। याद रखना है T I R T H A N, Tirthan wild life sanctuary, वो भी कहां पे है? हिमाचल प्रदेश में। बहुत ही अच्छी जगह तीर्थन वैली वहां पे है। तो यूनियन मिनिस्टर प्रकाश जावड़ेकर जी, क्योंकि वो यूनियन मिनिस्टर हैं किस चीज के? Environment forest and climate change के, तो उन्होंने इस रिपोर्ट को रिलीज किया है जिसका नाम है मैनेजमेंट इफेक्टिवनेस इवैल्यूएशन रिपोर्ट। और नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी 146 नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज को इसके अंदर आंका गया है। तो आप देख सकते हो सबसे ज्यादा रैंक नेशनल पार्क में ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क का है और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में आप देख सकते हो तीर्थन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का है, और दोनों को टॉप रैंक जो है वो दिया गया है और दोनों ही कहां पे है? हिमाचल प्रदेश में। और इससे पता लगता है कि हम प्रोटेक्टेड एरिया के ऊपर कितना ध्यान दे रहे हैं, उसकी टेस्टिंग की जाती है कि कितना हम उसको कंजर्व करके रख रहे हैं। और इसमें जो साथ देता है ministry of environment forest और क्लाइमेट चेंज का, वो wild life institute of India देता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि कौन जो है वो साथ में जो है वो इसका जो है मतलब मिनिस्ट्री का साथ जो है वो दे रहा है। और इसकी लोकेशन कहां पे दोस्तों? इसका headquarter wild life institute of India का देहरादून में आपको मिल जाएगा। और रिसेंटली दो न्यूज इससे रिलेटेड थी जो आपने याद रखनी है। रिसेंटली दो नए जू जो हैं वो डिक्लेयर किए गए हैं। एक राजगीर जू, राजगीर आपको पता है कहां पे है, वो बिहार में आपको मिलेगा। एक शहीद अशफाक उल्ला खान प्राणी उद्यान इन गोरखपुर उत्तर प्रदेश। तो दोनों याद रखने हैं, शहीद अशफाक उल्ला खान जू और राजगीर जू सफारी, ये दोनों जो है वो नए जू जो है वो डिक्लेयर किए गए हैं। एक आपने याद रखना है स्टेटस ऑफ लेपर्ड्स रिपोर्ट जो है वो इशू की गई है किसकी तरफ से? प्रकाश जावड़ेकर जी। और आपको पता है कि मध्य प्रदेश जो है वो पहले स्थान पे है जिसमें सबसे ज्यादा लेपर्ड्स हैं, और साथ ही साथ आपने कर्नाटका का याद रखना है, कर्नाटका जो है वो दूसरे स्थान पे है। और wild life institute of India के बारे में पता होना चाहिए, लोकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, देहरादून उत्तराखंड। चेयरमैन अगर याद रह गया तो ठीक है, अदरवाइज कोई ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आते हैं।
नेशनल यूथ डे या युवा दिवस कौन से दिन सेलिब्रेट किया जाता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और मैं आपको हिंट देता हूं कि ये स्वामी विवेकानंद जी के नाम से सेलिब्रेट किया जाता है, क्योंकि उनका जन्म हुआ था इस दिन 1863 में बंगाल के अंदर। और वो कौन सी डेट को उनका जन्म हुआ था, 12 जनवरी को। तो याद रखना है 12 जनवरी को हम नेशनल यूथ डे मनाते हैं। और इसमें मैं आपको एक स्टैटिक जीके का क्वेश्चन कवर करवाता हूं कि रामाकृष्ण मिशन, शायद आपने सुना होगा, रामाकृष्ण मिशन जो है वो भी स्वामी विवेकानंद जी ने बनाया था अपने गुरु जी के नाम से, और 1897 में उसकी स्थापना जो है वो की गई थी। तो हिस्ट्री पॉइंट ऑफ व्यू से भी इसको याद रखें। तो वो स्वामी विवेकानंद जी की टीचिंग्स को और बढ़ाने के लिए, उसको प्रोत्साहन देने के लिए इस दिन को सेलिब्रेट किया जाता है। और रामाकृष्ण ने, मतलब आप कह सकते हो कि स्वामी विवेकानंद जी ने अपने गुरु जी के नाम से रामाकृष्ण मठ और रामाकृष्ण मिशन 1897 में इसको एस्टेब्लिश किया गया था। और इस बार हम 158th बर्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेट कर रहे हैं, क्योंकि मैं बात कर रहा था 1863 में इनका जन्म हुआ था। और याद रखना है इसी दिन ट्वेंटी फोर्थ नेशनल यूथ फेस्टिवल भी जो है वो सेलिब्रेट किया गया। 12 से लेकर 16 जनवरी तक चलेगा ये। उसका थीम क्या होगा, युवा उत्साह नए भारत का, मतलब यंग जनरेशन उत्साह जो है वो नए भारत की, क्योंकि वहीं जो है वो इंडिया को आगे लेके जा सकते हैं। लेकिन आपने इसको कंफ्यूज नहीं कर देना इंटरनेशनल यूथ डे के साथ। इंटरनेशनल यूथ डे जो है वो दोस्तों कब मनाया जाता है, 12 अगस्त को। नेशनल यूथ डे जो है वो 12 जनवरी को। दोनों 12 है डेट्स, लेकिन आपने कंफ्यूज नहीं होना है इसमें। इंटरनेशनल जो है वो अगस्त में मनाया जाता है, पहले नेशनल आएगा फिर जो है वो इंटरनेशनल आता है, पहले देश आएगा फिर दूसरा देश आएगा। तो इस तरह से आप याद कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, लेकिन यहां पे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेक्शन के चारों क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं। अब बढ़ते हैं वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेक्शन की तरफ। और वेरी इंपॉर्टेंट में पहला क्वेश्चन है, which state government approved one time settlement scheme for traders. तो जो ट्रेडर्स का बकाया था, जीएसटी था उनका या उनका कुछ टैक्स पेंडिंग था, तो सरकार ने उनको एक वन टाइम ऑफर दिया है, सेटलमेंट दिया है, जिसमें सरकार को खुद को नुकसान होगा, लेकिन कोविड के कारण ये किया गया ताकि वहां के जो ट्रेडर्स हैं, बिजनेसमैन हैं, वो जो हैं वो कहीं और उनका बिजनेस जो है वो खराब ना हो जाए, उनको और सक्षम बनाने के लिए ये किया गया। तो ये बहुत ही अच्छी पहल है उस स्टेट गवर्नमेंट की। इवन उस स्टेट गवर्नमेंट को खुद 121 करोड़ रुपीस का जो है वो ऑलमोस्ट जो है वो उसमें खर्चा आएगा, लेकिन फिर भी उस स्टेट गवर्नमेंट ने इसको स्टार्ट किया। कौन सी स्टेट की हम बात कर रहे हैं? और दोस्तों मेरे ख्याल से आंसर आपने सोच लिया और आप कमेंट कर रहे हो, तो आंसर क्या होगा इसका, पंजाब होगा। तो आप यहां पे देख सकते हो Punjab cabinet approves one time settlement scheme for the traders. तो आप यहां पे देख सकते हो वन टाइम सेटलमेंट स्कीम जो है वो रिकवरी ऑफ आउटस्टैंडिंग ड्यूज हैं जो सरकार के टू थाउजेंड, ट्वेंटी ट्वेंटी वन में मतलब उन्होंने आने थे उनके पास, लेकिन वो ट्रेडर्स ने क्लियर नहीं किए थे, लेकिन उसको अब जो है वो नए सिरे से जो है वो देखा जाएगा। इसमें क्या होगा कि based on assessments conducted for 2013-14 around 40,000 plus dealers with demand of up to Lakh will get 90% relief in tax and 100% relief in interest and penalty. तो एक तो जो आपका अमाउंट था उसके ऊपर आपको इंटरेस्ट और पेनल्टी बिल्कुल भी नहीं देनी पड़ेगी, और अगर एक लाख रुपए तक की आपकी डिमांड थी तो उसमें 90% जो है वो क्या कर देगा रिलीफ, मतलब आपने सिर्फ 10% ही पे करना है। तो इसका मतलब टोटल जो अमाउंट है वो सरकार की जो अनुमानित थी वो 96 करोड़ के आसपास थी, लेकिन अब सिर्फ 2 या 3 करोड़ रुपया ही सरकार के पास आएगा। लेकिन इससे क्या होगा कि स्मॉल एंड मीडियम बिजनेसेस जो होंगे उनको बहुत फायदा मिलेगा, क्योंकि वो कोविड नाइनटीन के दौरान ऑलरेडी सफर हो चुके हैं, तो इसलिए उनको बिजनेस को बचाने में ये हेल्प जो है वो की जा रही है। तो दोस्तों याद रखना है ये कौन सी स्टेट गवर्नमेंट है, पंजाब है। और इसमें याद रखना है पंजाब में एक पूरे इंडिया का सिर्फ एक रिवर कंजर्वेशन रिजर्व वो आपको पंजाब में मिलेगा, और वो कौन सा है, ब्यास। और चीफ मिनिस्टर आपको पता है कैप्टन अमरिंदर सिंह हैं, साथ ही जिन्होंने डिजी नेस्ट पोर्टल जो है वो स्टार्ट किया था, जिसमें आपको गवर्नमेंट की डायरेक्टरीज जो हैं वो मिल जाएंगी। और दूसरी चीज सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे आपको मिलेगा एक हरिके लेक जो कि एक वेटलैंड है, रामसर साइट है। एक आप मिलेगी कांजली लेक आपको यहाँ पे, बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट यहाँ पे चीजें मिलेंगी। गवर्नर कौन है, वीपी सिंह बदनौर। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आते हैं, who release the twenty second issue of its biannual financial stability report 2021, किसने दी? क्वेश्चन थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, लेकिन ध्यान से सोच के देखियो कि फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट जो है वो कौन दे सकता है। हमारे लिए यही इंपॉर्टेंट है, कीवर्ड यही है फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट 2021, क्योंकि इसमें बताया जाता है कि एनपीए जो है वो कितना बढ़ चुका है, कितना एनपीए और हो सकता है। तो इस बार की जो रिपोर्ट आई है उसमें एनपीए बहुत ज्यादा आएगा, क्योंकि कोविड के कारण बहुत ज्यादा लोग जो हैं वो पैसा नहीं चुका पाएंगे और जो हमारा नॉन परफॉर्मिंग एसेट है वो बैंक्स का बढ़ेगा। और ये रिपोर्ट किसकी तरफ से दी गई, आरबीआई की तरफ से दी गई। तो आप यहां पे देख सकते हो बैंक्स ग्रॉस एनपीए जो है प्रेडिक्शन है कि सितंबर 2021 तक ये बहुत ज्यादा बढ़ सकता है और ये 13.5% तक पहुंच जा सकता है अगर हम सितंबर 2021 तक की बात करें। लेकिन अगर हम लास्ट ईयर की बात करते हैं 2020 की, तो सिर्फ 7.5% था, लेकिन यही एक साल के अंदर जो है वो ऑलमोस्ट डबल हो सकता है। और अगर सीवियर टू सीवियर कंडीशन भी हम लेके चलें तो 14.8% जो हो सकता है, जो कि पिछले 24 सालों का जो है वो सबसे बड़ा रिकॉर्ड होगा। मतलब इतना ज्यादा ग्रॉस एनपीए जो है वो बढ़ रहा है। तो ये आपने याद रखना है। आरबीआई के बारे में ऑलरेडी हम बहुत बार बात करते हैं, तो आरबीआई के याद रखना है कि चार डिप्टी गवर्नर जो हैं वो कौन है। मैं हर बार बात करता हूं, लेकिन आपने जो है वो इसको याद रखना है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Which e commerce company and NITI Aayog have collaborated to launch the updated women entrepreneurship programme. ये वो पहले भी चला चुके हैं, 2017 में नीति आयोग ने इसी ई कॉमर्स कंपनी के साथ मिलकर चलाया था, ताकि एक वुमेन की कम्युनिटी बने और उस कम्युनिटी के अंदर वो एक दूसरे से डिस्कस करके अपनी नॉलेज को एनहेंस करे और साथ ही साथ वुमेन एंटरप्रेन्योरशिप को और बढ़ाएं। और ये कौन सी कंपनी के साथ उन्होंने साइन किया है? ये साइन किया उन्होंने फ्लिपकार्ट के साथ। तो आप यहां पे देख सकते हो Flipkart collaborate to enhance NITI Aayog women entrepreneurship programme.
और ये वो पहले ही स्टार्ट कर चुके हैं, 2017 में नीति आयोग ने इसको स्टार्ट किया था, अब नए तरीके से स्टार्ट किया है, इसमें लैंग्वेजेस भी ज़्यादा है, इसमें नई टेक्नोलॉजी का यूज़ किया गया है ताकि कोई भी वो कम्युनिटी के अंदर जो भी वुमेन है वो आपस में कनेक्ट हो सके और क्लेरिफिकेशन हो सके उसमें जीएसटी से रिलेटेड, फंडिंग से रिलेटेड, पैंडमिक का क्या इफेक्ट होगा, किस तरह के बिजनेस को बढ़ावा मिलना चाहिए, सारी चीजें आपस में क्या होंगी, डिस्कस होंगी। तो एक गैप जो कि नॉलेज सीकर्स हैं जिनको नॉलेज चाहिए और जो नॉलेज प्रोवाइडर्स हैं उनका जो गैप है वो बेसिकली यहाँ पे खत्म हो जाएगा और इस प्लेटफॉर्म के थ्रू उसको जो है वो खत्म किया गया है। तो फ्लिपकार्ट के बारे में दोस्तों याद रखना है, सीईओ कौन है? Kalyan Krishnamurthy, headquarter Bengaluru Karnataka, headquarter recently एक एग्जाम में पूछा गया है। नीति आयोग के बारे में सबको पता है, CEO chief executive officer Amitabh Kant है, हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली है। इसके डेप्टी चीफ कौन है, मतलब इसके वाइस चेयरमैन कौन है? डॉक्टर राजीव कुमार है, और इसके चेयरमैन कौन है? Prime minister Modi ji. Next question आते हैं, which bank signed a MOU with Jai Kisan to expand access to financial services for individuals and businesses in Karnataka. Specially ये कौन सी गवर्नमेंट के लिए है? ये कर्नाटका गवर्नमेंट के लिए, एक तो ये याद रखना है। दूसरी चीज इसमें एक तो जय किसान है और जो कि एक फाइनेंशियल या फाइनेंशियल टेक ऑर्गेनाइजेशन है, फाइनेंशियल टेक्नोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन है। दूसरी हम बात कर रहे हैं एक बैंक की जो कि कर्नाटका के लोगों को फाइनेंशियल सर्विसेज प्रोवाइड करने के लिए इंडिविजुअल्स को और बिजनेसमैन को ये हेल्प करेंगे। और मैं कौन से बैंक की बात कर रहा हूं? कर्नाटका विकास ग्रामीण बैंक की यहां पे बात कर रहा हूं। तो आप यहां पे देख सकते हो, Karnataka Vikas Grameen Bank signed MOU with the Jai Kisan to expand access to financial services to individuals and businesses in Karnataka. तो आप यहां पे देख सकते हैं, it is to expand access to financial services for individuals and businesses in Karnataka. और इसका मतलब ये नहीं है कि ये फार्मर्स को इंक्लूड नहीं कर रहे, इसमें फार्मर्स इवन नॉन फार्मर्स दोनों ही क्या हैं, इंक्लूडेड है। इंडिविजुअल कैटेगरी में सब लोग जो हैं वो इसके अंदर आ जाएंगे। जय किसान क्या करेगा इसके अंदर? Jai Kisan will procure a wide range of clients, मतलब वो क्लाइंट्स को लेके आएगा किसके लिए? कर्नाटका विकास ग्रामीण बैंक के लिए, enabling end to end operation and facilitation for credit and other financial service for customer through its technological capabilities. मतलब क्योंकि मैं पहले बता चुका हूं वो फिनटेक ऑर्गेनाइजेशन है जिसके थ्रू वो लोगों को लेके आएंगे और कर्नाटका विकास ग्रामीण बैंक उनकी हेल्प करेगा, उनको क्रेडिट चाहिए या उनको और तरह की फाइनेंशियल सर्विस चाहिए उनको उनके साथ जोड़ेगा। तो दोनों का आपस में क्या हुआ, टाई अप, ताकि कर्नाटका का जो फाइनेंशियल एक्सपीरियंस है, जो फाइनेंशियल इंक्लूजन है वो क्या हो सके, बढ़ सके। तो यहां पे हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है कर्नाटका विकास ग्रामीण बैंक, जो कि आपको मिलेगा कर्नाटका के अंदर बाय डिफॉल्ट दरवाद के अंदर ये ग्रामीण बैंक है। चेयरमैन पी गोपी कृष्णा है, हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। और सेंट्रल गवर्नमेंट इसको ओन करती है, स्टेट गवर्नमेंट का हिस्सा है। स्पॉन्सर बैंक वो सारे आरआरबीज में रहेगा, जिसमें 50% जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट, 15% स्टेट गवर्नमेंट और स्पॉन्सर बैंक का जो रहेगा वो 35% के आसपास रहेगा। और आपने याद रखना है कि फर्स्ट आरआरबी को कब स्टैब्लिश किया गया था? फर्स्ट आरआरबी प्राथमिक ग्रामीण बैंक को गांधी जी के बर्थडे के दिन 2 अक्टूबर 1974 को बनाया गया था। प्रथम का मतलब दोस्तों क्या होता है? फर्स्ट ग्रामीण बैंक, प्रथमा ग्रामीण बैंक मुरादाबाद यूपी के अंदर बनाया गया था। फिर बाद में एक साल बाद एटीन सेवन, सॉरी, 1976 में इसका एक एक्ट भी बनाया गया जो आरआरबी एक्ट के नाम से फेमस हुआ। फिर इसको रेगुलेट करने के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई नाबार्ड के नाम से। नाबार्ड जो है वो 1982 में बनाया गया था। तो बहुत सी इंफॉर्मेशन हमारे पास हो चुकी है। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। Bharti Airtel signed MOU with which company for the digital transformation of MSMEs for Atmanirbhar Bharat. तो एक नया एमओयू साइन किया गया एयरटेल की तरफ से, किस कंपनी के साथ साइन किया गया ताकि जो एमएसएमईज हैं, micro small and medium enterprises हैं, उनको हम आत्मनिर्भर भारत की ओर प्रेरित कर सकें, उनको हम डिजिटलाइज कर सकें, ताकि हमारा आत्मनिर्भर भारत का जो सपना है वो और भी ज्यादा इन्हेंस हो सके। तो ये टाई अप किसके साथ हुआ है? तो यहां पे आप ऑप्शन देख सकते हैं। मेरे ख्याल से सब बच्चों ने आंसर सोच लिया होगा। आंसर क्या होगा इसका? नेशनल स्मॉल इंडस्ट्रीज कॉर्पोरेशन, जो कि आप बहुत ही कम न्यूज में सुनते हो, लेकिन आपने इसको याद रखना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि एयरटेल है एक तो दूसरी कंपनी जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, दूसरी एक ऑर्गेनाइजेशन जिसका नाम आप बहुत ही कम जो है वो सुनते हो, तो इसलिए इसको बहुत ही इंपॉर्टेंटली आपने क्या रख लेना है, याद रख लेना है। तो नेशनल स्किल इंडस्ट्रीज कॉर्पोरेशन, तो आप यहां पे देख सकते हो एनएसआईसी और एयरटेल ने ये टीम बनाई है कि वो डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन करेंगे एमएसएमईज का। तो यहां पे आप देख सकते हैं it is for the digital transformation, ताकि वो अपनी नई टेक्नोलॉजी को यूज कर सके, क्योंकि micro small and medium enterprises में खास करके जो माइक्रो इंडस्ट्रीज हैं वो इतनी एबल नहीं है कि वो डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन कर सके, तो उनकी हेल्प जो है वो एयरटेल की तरफ से की जाएगी। मतलब एयरटेल हर तरह का सोल्यूशन जो है प्रोवाइड करेगा डिजिटल कनेक्टिविटी के लिए, चाहे वो लैंडलाइन से रिलेटेड है, चाहे वो इंटरनेट कनेक्टिविटी से रिलेटेड है, हर तरह की सहायता एयरटेल करेगा ताकि उनकी डिजिटल कनेक्टिविटी को और भी इंप्रूव जो है वो किया जा सके और इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी को बेहतर बनाया जा सके। तो with this MSMEs will served with business automation, ताकि ऑटोमेटिक प्रोसेस जो है वो इंक्रीज हो सके और उनकी कनेक्टिविटी की नीड किसी भी तरह की है वो पूरी तरह से सिक्योर की जा सके और अपने डाटा को वो क्लाउडली रिस्टोर कर सके। और रिसेंटली आपने याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज है, इवन क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं जो भी अभी मेंस का एग्जाम देंगे, कि प्रधानमंत्री मोदी जी ने, मतलब प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने एक सबमरीन ऑप्टिकल फाइबर केबल का जो है वो उद्घाटन किया था, जो चेन्नई से लेके अंडमान निकोबार तक जाती है, क्योंकि आपस में बीच में समुंदर है तो उसको कनेक्ट करने के लिए सबमरीन ऑप्टिकल फाइबर केबल का उद्घाटन किया गया, जिससे क्या होगा, Airtel become the first mobile operator to launch ultra fast four G, ultra fast four G service in the union territory of Andaman and Nicobar island. ये अपने आप में एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट और बहुत ही बेहतर क्वेश्चन है, तो याद रखना इसको, और आपने याद रख लेना इस नेशनल स्मॉल इंडस्ट्रीज कॉर्पोरेशन के बारे में, इस कॉर्पोरेशन के बारे में याद रख लेना है। ये 1955 में इसको स्टैब्लिश किया गया था। ये ministry of micro small and medium enterprises के अंदर काम करती है और इसका हेडक्वार्टर कहां पे होगा? न्यू दिल्ली। और एयरटेल के बारे में मेरे ख्याल से बताने की जरूरत नहीं है, हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली है, चेयरमैन सुनील भारती मित्तल हैं। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों अगला question, what is the name of management information system portal developed by BEE for monitoring of progress of energy conservation steps at the state level. ये सेंट्रल लेवल पे नहीं, कहां पे बात हो रही है? ये बात हो रही है स्टेट लेवल पे। और क्या नाम है उस पोर्टल का जो डेवलप किया गया ताकि स्टेट लेवल पे जो एनर्जी कंजर्वेशन की नीड्स हैं उसको पूरा किया जा सके और वो इसी पोर्टल के थ्रू जो है वो पूरा किया जा सकता है। और यहां पे आपने याद रखना है बीई का मतलब है ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी। और उस पोर्टल का नाम क्या है दोस्तों? उस पोर्टल का नाम है साथी। याद रखना है क्या नाम है? साथी। तो आप यहां पे देख सकते हो। और ये लॉन्च किसने किया इस पोर्टल को? श्री आर के सिंह, जो कि हमारे मिनिस्टर ऑफ स्टेट है, independent charge power and new and renewable energy के। उन्होंने साथ ही साथ thirtieth national energy conservation awards भी दिए हैं जो अलग अलग सेक्टर्स में दिए जाते हैं, लाइक इंडस्ट्री में, ट्रांसपोर्ट में, बिल्डिंग्स में, इंस्टीट्यूशन, अप्लायंस। लेकिन आपको सबको याद करने की कोई जरूरत नहीं है, ना ही किसी एग्जाम में इसको पूछना है। सिर्फ एनर्जी मैनेजमेंट सेंटर का आप थोड़ा सा याद रख सकते हैं कि केरला को पहला प्राइज जो है वो स्टेट लेवल पे दिया गया है, तो मतलब एनर्जी कंजर्वेशन में आप इसको याद रख सकते हो। लेकिन बहुत ज्यादा आपके लिए ये इंपॉर्टेंट है कि किसको कौन सा अवार्ड मिला है। लेकिन साथ ही यहां पे इंपॉर्टेंट है, साथ ही का मतलब है state wise action on annual targets and headways on the energy efficiency, कि किस तरह से हम एनर्जी को बचा सकते हैं। A portal for state designated agency for state level activities was launched, कि हम स्टेट की एक्टिविटीज को मॉनिटर करने के लिए साथी पोर्टल के थ्रू जो है वो उसको किया जा सकता है। और ये मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम पोर्टल है जो कि ब्यूरो ऑफ एनर्जी ने लॉन्च किया है for real time monitoring of progress of implementation of various energy conservation steps at the state level, की कौन सी स्टेट जो है वो किस तरह से काम कर रही है। क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि इंडिया जो है वो बहुत ही कम एनर्जी को कंज्यूम करता है, जिसके कारण हमें ये जरूरी है कि हम और भी एनर्जी को जो है वो अच्छे से कंजर्व जो है वो कर सकते हैं। और आपको पता है मिनिस्ट्री ऑफ पावर में अभी बता के हटाऊं कि आर के सिंह इसके मिनिस्टर ऑफ स्टेट है, इंडिपेंडेंट चार्ज है। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, professor Shashi Kumar Madhusudan recently passed away, वो किस बात के लिए फेमस थे? He was famous, yes बताएंगे वो क्या थे, फटाफट आंसर देंगे सब लोग, आंसर देंगे और मैं आपके आंसर की वेट कर रहा हूं। और बहुत ही अच्छा आंसर दे रहे हैं और मेरे ख्याल से ऑलमोस्ट सारे बच्चे जो है वो आंसर बिल्कुल सही दे रहे हैं। वो क्या थे? वो एस्ट्रोफिजिसिस्ट भी थे और साथ ही मैथमेटिशियन भी थे, वो न्यूरोलॉजिस्ट नहीं थे। तो आंसर क्या होगा? Both A and B, answer क्या होगा? डी होगा। आप यहां पे पिक्चर देख सकते हो उनका, एस्ट्रोफिजिस्ट भी थे और साथ ही वो क्या थे? मैथमेटिशियन भी थे। उनका 84 मतलब 84 की एज में उनका देहांत हो गया महाराष्ट्र में, और उनको पद्म भूषण से भी जो है वो सम्मानित किया जा चुका है। वो रिटायर्ड सीनियर प्रोफेसर हैं, Tata institute of fundamental research के अंदर मुंबई के अंदर रहे हैं वो, तो इसलिए उनका नाम जो है वो बहुत ज्यादा है अपनी फील्ड के अंदर। तो याद रखना है वो ऑलरेडी जो है वो उनको हम पद्म भूषण से सम्मानित जो है वो कर चुके हैं। तो नाम आपने जो है वो इंपॉर्टेंटली याद रखना है, शशि कुमार चित्रे। अदरवाइज पूरा नाम अगर आप देखोगे शशि कुमार मधुसूदन चित्रे पूरा नाम है उनका। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन के ऊपर, who is elected as the president of Kyrgyzstan. Again अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि किर्गिस्तान के प्रेसिडेंट के रूप में किसको अपॉइंट किया गया है, आंसर बताएंगे। और उनकी पॉलिटिकल पार्टी का नाम है patriotic political party, patriotic political party PPP। और आंसर क्या है इसका? आंसर है जैप्रोव सादियार नर्गोजोएविच। तो नाम को याद कर ले, चाहे पहले दो वर्ड्स आप याद कर लें जैप्रोव सादियार, इससे ही आपका आंसर जो है वो क्लियर हो जाएगा। क्योंकि नाना अकुफो आदो आपको पता है कि घाना के हैं, और एम्ब्रोज दालमिनी, ये मैंने आपको बताया था कि ये ऐसे पहले प्राइम मिनिस्टर रहे हैं जिनकी किसी कोविड नाइनटीन के कारण जो है वो देहांत हो गया है, और ये स्वाजीलैंड या फिर स्ताविनी के क्या रहे हैं, प्राइम मिनिस्टर रहे हैं। तो एम्ब्रोस दलामिनी, तो ये भी आप याद कर सकते हैं। तो आंसर यहां पे क्या होगा? आंसर होगा यहां पे जैप्रोव सादियार, ये आंसर होगा। किर्गिस्तान के क्या बनाए गए हैं, ये नए प्रेसिडेंट बनाए गए हैं। किर्गिस्तान की कैपिटल बिश्केक है और करेंसी क्या है, किर्गिस्तानी सोम। तो याद कर लें किर्गिस्तानी सोम। तो यहां पे आप देख सकते हो nationalist Sadyr Japarov wins Kyrgyzstani presidential elections. तो यहां पे आप देख सकते हैं किर्गिस्तान को किर्गिज रिपब्लिक भी कहा जाता है, also known as the Kirghizia. Capital Bishkek है, करेंसी जो है वो किर्गिस्तानी सोम है। और ये रहा किर्गिस्तान, ये रही इसकी कैपिटल बिश्केक, और साथ में आप देख सकते हो तजिकिस्तान की बाउंड्री शेयर हो रही है, चाइना की शेयर हो रही है, ऊपर से कजाकिस्तान शेयर हो रहा है, नीचे से उज्बेकिस्तान भी जो है वो क्या हो रहा है, शेयर हो रहा है। तो याद रखना आपने, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों, यहां पे आपको एक रिवर भी दिखेगी, कारा दरिया, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और सिर दरिया जो है वो उज्बेकिस्तान के अंदर है, कारा दरिया जो है वो किर्गिस्तान के अंदर है। नेक्स्ट आते हैं, who will head high level committee to mark Netaji one twenty fifth birth anniversary. अपने आप में एक important question, one twenty fifth birth anniversary twenty third Jan से सेलिब्रेशन स्टार्ट हो जाएगा, वन ईयर सेलिब्रेशन चलेगा। नेताजी सुभाष चंद्र बोस की एनिवर्सरी है, उसमें बहुत ही हाई लेवल के मिनिस्टर्स हैं, उसमें आपको अमित शाह मिल जाएंगे, उसमें आपको मनमोहन सिंह मिल जाएंगे, आ, हमारे फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर हैं, गुलाम नबी आजाद मिल जाएंगे, ओम बिरला मिल जाएंगे, बहुत ही फेमस फेमस पर्सनैलिटीज उसमें मिल जाएंगे। और उसको लीड कौन करेगा दोस्तों, नरेंद्र मोदी जी लीड करेंगे। याद रखना, एक सिंपल सा क्वेश्चन, सिंपल सा आंसर। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की तरफ। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में पहला क्वेश्चन है, who authored a book titled unscripted conversations on life and cinema. तो लाइफ और सिनेमा अनस्क्रिप्टेड, तो बाय डिफॉल्ट किसी फिल्मी हस्ती या किसी फिल्म प्रोड्यूसर या डायरेक्टर ने इस बुक को लिखा होगा। तो फटाफट बताएंगे किसने इस बुक को लिखा है। नाम है unscripted conversations on life and cinema. तो इसमें कोई मतलब स्क्रिप्टेड नहीं है, उन्होंने जो सही है उसी के बारे में लिखा है, ये उनका कहना है। और ये बुक लिखी है Vidhu Vinod Chopra, one of the most famous producer and director. Next is Abhijit Joshi, बहुत ही फेमस राइटर हैं।
तो क्या होगा दोस्तों आंसर? आंसर क्या बनेगा? बोथ ए एंड सी। तो आंसर होगा विधु विनोद चोपड़ा एंड अभिजीत जोशी, दोनों ने मिलकर इस बुक को लिखा है। और विधु विनोद चोपड़ा को मेरे ख्याल से सब लोग जानते होंगे, बहुत ही फेमस प्रोड्यूसर रहे हैं, खास करके मुन्ना भाई एमबीबीएस के बाद और थ्री इडियट्स के बाद सब लोग उनको जानते होंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो बुक का कवर पेज और ये विधु विनोद चोपड़ा की आप पिक्चर फोटो यहाँ पे देख सकते हो। एंड अभिजीत जोशी के साथ उन्होंने मिलकर लिखा है अनस्क्रिप्टेड। बुक को सिर्फ एक ही वर्ड से आप याद कर सकते हो, अनस्क्रिप्टेड वर्ड से इसको याद रखना है। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों अगला question, which Indian was a part of six member winning team of NASA Artemis next generation STEM moon to Mars app development challenge. तो एक ऐप डेवलपमेंट चैलेंज था जो कि नासा की तरफ से दिया गया था, तो छह मेंबर टीम ने उसको जीता है जिसमें एक इंडियन भी थे। तो आप मुझे बताएंगे वो क्या इंडियन का क्या नाम है, ये आपने मुझे बताना है। और नासा का ये मिशन जो है वो अपने आप में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मिशन है, ये आपने याद रखना है। ये आ, इस मिशन को एक टाइटल दिया गया है, मतलब इसको कहते हैं first women and next man on the moon. याद रखना है, first women and next man on the moon by 2024। ये 2024 में इस मिशन को भेजना है नासा ने, जिसको कहा गया आर्टेमिस नेक्स्ट जनरेशन मिशन। और ये मून की तरफ जो है वो मिशन जाएगा और इसमें एक इंडियन है सिक्स मेंबर में, वो आर्यन जैन है। जस्ट सिंपल क्वेश्चन है, सिर्फ नाम को याद करना है, अदरवाइज इस क्वेश्चन में दो तीन चीजें आप सीख सकते हो। एक तो आर्टेमिस प्रोग्राम के बारे में जान सकते हो, मून का है, 2024 में इसको भेजा जाना है। क्लियर, याद रखोगे आप, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। फिर मून से वो कहां जाएंगे, मार्स की तरफ जाएंगे, इसलिए इसका नाम है मून टू मार्स। नेक्स्ट आते हैं, India's GDP to expand by 10.1% in financial year 2022 by ICRA. ये किसकी तरफ से कहा गया है? ये इकरा क्रेडिट रेटिंग एजेंसी के, मतलब इंडियन क्रेडिट रेटिंग एजेंसी की तरफ से ये कहा गया है कि हम फाइनेंशियल ईयर 22 में जो है वो 10.1% तक ग्रो करेंगे। सिर्फ थोड़ा सा याद रखना है ताकि एक दो बार अगर आप क्वेश्चन को पढ़ो तो आप आंसर को क्लियर कर सको। नेक्स्ट आते हैं वन लाइनर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के ऊपर। फर्स्ट है ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क और Tirthan wild life sanctuary Himachal Pradesh की, उन्होंने स्कोर हाई किया, ये हम जान चुके हैं। Next, India becomes the second largest manufacturer of PPE kit suits. तो ये अपने आप में एक क्वेश्चन है, लेकिन आपने याद रखना इंडिया सेकंड बड़ा मैन्युफैक्चरर बन गया, तो आत्मनिर्भर भारत की तरफ हम बढ़ते जा रहे हैं। लेकिन पहला स्थान किसका है? पहला स्थान सब बच्चों को पता होगा सर, पहला स्थान इसमें होगा यहाँ पे चाइना का। याद रखना है, पहला स्थान जो है वो किसको मिल गया है? चाइना को मिल गया है। लेकिन आत्मनिर्भर बनने के लिए ये एक बहुत ही अच्छा जो है वो इनिशिएटिव जो है वो सरकार की तरफ से लिया गया था, इवन अलग अलग तरह से इसको प्रोवाइड किया गया। Next, RBI cancels licence of Vasant Dada Nagari Sahakari bank, उनका लाइसेंस कैंसिल कर दिया है। एज सच आपने याद नहीं रखना, ये महाराष्ट्र बेस्ड जो है वो एक बैंक था। जीडीपी जो है वो 10.1% तक बढ़ेगी, इकरा ने कहा है, बात कर चुके हैं प्राइम मिनिस्टर मोदी जी। 125th एनिवर्सरी जो नेताजी सुभाष चंद्र बोस की 23 जैन से हम मनाना स्टार्ट करेंगे, उसको लीड करेंगे। नेशनल यूथ डे मैं बता चुका हूं ट्वेल्थ जैन को मनाया जाता है। किसके नाम से मनाया जाता है? ये मनाया जाता है स्वामी विवेकानंद जी के नाम से इसको सेलिब्रेट किया जाता है। स्वामी विवेकानंद जी का ओरिजिनल नाम क्या था? नरेंद्र नाथ दत्ता।
नेक्स्ट आते हैं दोस्तों 12 जैन 2021 के आंसर देने की बारी आ गई है, लेकिन क्वेश्चन क्या था हमारे पास? क्वेश्चन था which of the following is an emergency hormone in humans, ताकि कोई भी एक्टिविटी होती है तो वो एकदम से एक्टिवेट हो जाता है विद इन नैनो सेकेंड्स और हमें आंसर जो है वो प्रोवाइड हो जाता है। इमरजेंसी हार्मोन्स क्योंकि वो एकदम से इनिशिएट हो जाता है, क्विक रिएक्शन देता है और हम आ, सोच पाते हैं और जल्दी जल्दी में जो है वो आंसर दे सकते हैं। स्ट्रेस के टाइम पीरियड पे खास करके वो बहुत ही ज्यादा तेजी से आ, जो है वो सपोर्ट करता है और उसका नाम क्या है? एड्रेनल। तो याद रखना है एड्रेनलिन ये जो है वो इमरजेंसी हार्मोन है। आपको इमरजेंसी हार्मोन पूछा गया तो आंसर क्या होगा? ये एसएससी सीजीएल 2016 का क्वेश्चन था। तो क्वेश्चन ऑफ द डे क्या है? क्वेश्चन ऑफ द डे है national income of India is compiled by. फिर से एसएससी सीजीएल 2016 का क्वेश्चन है कि नेशनल इनकम को इंडिया के अंदर कंपाइल जो है वो कौन करता है। तो फटाफट बताएंगे आंसर क्या होगा। कमेंट बॉक्स में आंसर को बताना है क्योंकि मैं हर रोज आपके आंसर्स को इवेल्युएट करता हूं। तो guys thank you very much for watching this video. और यार मुझे आपसे दो तीन चीजें चाहिए कि एक तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें और एक आप वीडियो को लाइक कर दें, क्योंकि टारगेट जो है वो 700 प्लस का है और अगर आप प्रोवाइड नहीं करोगे तो फिर मुझे वही डेली वाइज वीडियो जो है वो देने में मोटिवेशन जो है वो नहीं मिलता। तो मोटिवेशन दोगे तो बहुत एनर्जी से मैं और भी चीजें आपके पास लेके आ सकता हूं। तो गाइस बेल बटन को प्रेस करते हैं ताकि नोटिफिकेशन ऑन टाइम आपको मिल सके। ये अफेयर्स क्लाउड का प्रॉमिस है कि ये आपके कॉन्फिडेंस को जरूर बूस्ट करेगा, 101% बूस्ट होगा, क्योंकि 90% क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में आते हैं Current Affairs से रिलेटेड वो हमारे ही Current Affairs से कवर होते हैं। इवन मैक्सिमम जो बड़े बड़े इंस्टीट्यूट्स हैं वो भी हमारी साइट से Current Affairs को फॉलो करते हैं। तो गाइस इससे अच्छी बात क्या हो सकती है कि हम खुद ही आपके लिए Current Affairs लेके आ रहे हैं, तो आप वहीं से जो है वो जो है वो परफॉर्म कर सकते हो। और एक हमारी ऐप को डाउनलोड कर लें, वहां से आपको बहुत सी चीजें सीखने को मिलेंगी। क्विज सेक्शन वहां पे है, डाउट आप वहां से पूछ सकते हो, ऐप को डाउनलोड कर लें और धीरे धीरे करके जो है वो अपनी इंप्रूवमेंट को देख सकते हो वहां पे। और ऐप का जो डाउनलोड का लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Thank you guys very much for watching this video. और लाइफ को बहुत ज्यादा सीरियस नहीं लेना, लाइफ इज फन गाइस, और इंजॉय करो, आप हर मोमेंट को एंजॉय करो, Current Affairs को देखते रहो और अपनी नॉलेज को एनहेंस करते रहो। Thank you guys, take care, bye bye.